दोस्तों, कल की बात है, जैसे ही चीन ने भारतीय भूमि को अपना दर्शाते हुए मानचित्र जारी किए, वैसे ही भारत सरकार ने कूटनीतिक माध्यम के जरिए चीन के सामने कड़ा विरोध दर्ज कराया। जबकि भारत सरकार की झुंझलाहट साफ-साफ दिख रही थी, सामने भारतीय विपक्षी पार्टियों की खुशी छुपाए नहीं छुप रही थी। उदाहरण स्वरूप आप देख सकते हैं बड़बोले Sanjay Raut साहब। Sanjay Raut साहेब मोदी जी से बोल रहे हैं कि वो चीन से कब लड़ेंगे। मोदी जी चीन से जब लड़ेंगे तब लड़ेंगे, लेकिन आप हमें बताइए कि आप महाराष्ट्र में लोकसभा का, राज्यसभा का, और अगर ये दोनों नहीं लड़ सकते तो कम से कम पार्षद का, बीएमसी का इलेक्शन कब लड़ रहे हो, कब चुनाव जीत के दिखा रहे हो आप? जैसे तैसे सेटिंग करके आपको राज्यसभा की सीट मिल जाती है, लेकिन बयानबाजी ऐसे करते हैं जैसे मानो कि देश के सबसे बड़े जननेता यही हो। जबकि दोस्तों Sanjay Raut साहिब का कद छोटा है, लेकिन सवाल इन्होंने बड़ा पूछा है, तो इनको जवाब देने के लिए सिर्फ इतना काफी है कि मोदी जी ने चीन के खिलाफ surgical strike नहीं, मेगा स्ट्राइक करी है। यदि Sanjay Raut की तरह आपको भरोसा ना हो तो आप जाके वॉल स्ट्रीट जर्नल, अमेरिकी अखबार है, उसको जाके पढ़ लीजिए, नहीं तो यहां पर स्क्रीनशॉट देख लीजिए। अमेरिकी अखबार का कहना है कि चीन से Manufacturers भाग रहे हैं, भारतीय स्टार्टअप के साथ गठबंधन कर रहे हैं, चीन की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी भारतीय बन रही है। ये है मोदी साहब की चोट जो कि डायरेक्ट शी जिनपिंग के सर पर पड़ी है। वैसे वॉल स्ट्रीट की ये ताजा रिपोर्ट है, लेकिन आपको अगर पुरानी लग रही हो तो जरा आप ये देखिए, दुनिया भर के इकोनॉमिस्ट ने चीन की ग्रोथ रेट काट दी है, 5.2% से घटाकर 5.1% कर दी है। दुनिया भर के सेंट्रल बैंक ब्याज दरें बढ़ा रहे हैं क्योंकि उन्हें ग्रोथ धीमी करनी है। चीन में उल्टा काम चल रहा है, ब्याज दरें ये काट रहे हैं, फिर भी ग्रोथ बढ़ नहीं रही है। चीन में मंदी के कारण पूरी दुनिया में खतरे की घंटियां बज रही हैं। दोस्तों, आपको याद होगा यूपीए के शासनकाल में हमारे अखबार छोड़ दीजिए, पूरी दुनिया के अखबारों में सिर्फ और सिर्फ चीन की तूती बोलती थी, लेकिन आज चीन के बंटाधार की खबरें छप रही हैं तो उसका श्रेय मोदी साहिब को जाता है, क्योंकि दुनिया में सबसे पहले चीनी राजा के खिलाफ लोहा मोदी साहेब ने लिया था डोकलाम में। साथ में दोस्तों, चीन की कितनी दयनीय हालत है आप देख सकते हैं कि इनके भंडारों में जो पेट्रोल डीजल भरा पड़ा है, जो कि इन्होंने अपनी कंजम्पशन के लिए इकट्ठा किया था, ये उसे जला नहीं पा रहे हैं। इन्हें डिस्काउंट पर दुनिया को बेचना पड़ रहा है। ये सोच रहे हैं कि पेट्रोल डीजल बेच के जैसे तैसे करके पैसा जुगाड़ लें ताकि हमारी अर्थव्यवस्था आगे बढ़े। चीन के लिए पेट्रोल डीजल का सबसे बड़ा मार्केट था सिंगापुर, और मोदी साहेब ने वही मार्केट चीन से छीन लिया है। भारत चीन के मुकाबले में खड़े होकर सिंगापुर को पेट्रोल डीजल सप्लाई कर रहा है। परिणाम आपके सामने है कि चीन को आज दूसरे मार्केट तलाशने पड़ गए हैं। दोस्तों, यहां ध्यान देना बेहद जरूरी है। surgical strike का मतलब सिर्फ बम, बंदूक और गोलियों का इस्तेमाल नहीं होता। भारत ये जो काम कर रहा है उससे जो चोट पड़ेगी वो ना सिर्फ ज्यादा गहरी होगी बल्कि बेहद घातक भी होगी। surgical strike करते तो लिमिटेड इंपैक्ट पड़ता, लेकिन ये जो मोदी साहब ने किया है उसके कारण चीन के भविष्य के ऊपर सवालिया निशान आज पूरी दुनिया ने लगाया है। अब दोस्तों, बेहद इंपॉर्टेंट काम की बात सुनिए। हमारे देश में ज्यादातर लोग चीजों पर खर्च करते हैं, लेकिन जब अपने आप में खुद में निवेश करने की बात आती है तो वो डरते घबराते हैं अथवा टालते हैं। जबकि दोस्तों, ये समय सिद्ध बात है कि खर्चा बढ़ने के साथ साथ आपको आय भी बढ़ानी होगी और कमाई में वृद्धि करने में सहयोग देती है नई नॉलेज। उसी नॉलेज को लाइव प्रैक्टिकल के माध्यम से सितंबर महीने की वर्कशॉप के माध्यम से हम सिखा रहे हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपनी सीट अभी के अभी बुक कर लीजिएगा।